Hello friends, welcome to my YouTube channel DS Gyan Drishti. आज का जो मेरा वीडियो है वो आधारित है Daily Current Affairs, और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे 17 जनवरी 2024 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं पहला प्रश्न। प्रश्न है कि पांचवें वैली गेम्स का उद्घाटन किसने किया? पांचवें वैली गेम्स घाटी गेम्स का उद्घाटन किसने किया? ऑप्शन से ए जयदीप धनखड़ ने, ऑप्शन बी नरेंद्र मोदी ने, ऑप्शन सी राजनाथ सिंह ने और ऑप्शन डी द्रौपदी मुर्मू ने। तो प्रश्न संख्या एक का सही जवाब हो जाएगा पांचवें वैली गेम्स का उद्घाटन द्रौपदी मुर्मू जो भारत की राष्ट्रपति हैं उन्होंने किया। प्रश्न संख्या दो है कि पुरी जगन्नाथ मंदिर के उद्घाटन दिवस जो आज है 17 जनवरी को पुरी मंदिर के उद्घाटन दिवस है पर किस राज्य ने अवकाश घोषित किया? ऑप्शन ए उड़ीसा ने, ऑप्शन बी मध्य प्रदेश ने, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश ने और ऑप्शन डी महाराष्ट्र ने। तो प्रश्न संख्या दो का सही जवाब हो जाएगा पुरी जगन्नाथ मंदिर के उद्घाटन दिवस पर राज्य, राज्य उड़ीसा ने अवकाश का घोष-, घोषणा की है। प्रश्न संख्या तीन है कि हाल ही में N L C India limited के निदेशक वित्त ने पदभार ग्रहण किया है। ऑप्शन से प्रिय कुमार आचार्य ने, ऑप्शन बी किशन कुमार ने, ऑप्शन सी पी संतोष ने और ऑप्शन डी नटराजन सुंदर ने। तो प्रश्न संख्या तीन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए प्रिय कुमार आचार्य ने। प्रश्न संख्या चार है मिस अमेरिका 2024 का ताज किस किसे पहनाया गया? यह खिताब जीतने वाली पहली सक्रिय ड्यूटी वायुसेना अधिकारी के रूप में इतिहास में इतिहास बनाई। ऑप्शन से Divya Kriti Singh, option B Manisha Shah, option C Madison Marsh और ऑप्शन डी पल्लवी कश्यप। तो प्रश्न संख्या चार का सही जवाब हो जाएगा option C Madison Marsh Miss America 2024 की विजेता है और ये पहली एयरफोर्स की अधिकारी है जिन्हें मिस अमेरिका का खिताब मिला है। प्रश्न संख्या पाँच है कि हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया गया है? हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शन है 15 जनवरी को, ऑप्शन बी 16 जनवरी को, ऑप्शन सी 9 जनवरी को और ऑप्शन डी 15 फरवरी को।
तो प्रश्न संख्या पाँच का जो सही जवाब हो जाएगा, हाल ही में स्टार्टअप दिवस 16 जनवरी को मनाया गया है, अर्थात कल ही। तो प्रश्न संख्या छः है कि हाल ही में राष्ट्रीय सीमा शुल्क अप्रत्यक्ष कर और नारकोटिक्स अकादमी के नए परिसर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? ऑप्शन से उड़ीसा में, ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश में, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश में और ऑप्शन डी महाराष्ट्र में। तो प्रश्न संख्या छः का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश में। प्रश्न संख्या सात है कि हाल ही में भारत अंतर्राष्ट्रीय रामायण मेले का सातवां संस्करण कहाँ शुरू होगा? ऑप्शन ए दिल्ली में, ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश में, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश में और ऑप्शन डी महाराष्ट्र में। तो प्रश्न संख्या सात का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए दिल्ली, नई दिल्ली या दिल्ली में भारत राष्ट्रीय रामायण मेले का सातवां संस्करण शुरू होगा। प्रश्न संख्या आठ है कि हाल ही में निसान मोटर इंडिया ने अपना उप प्रबंधक किसे नियुक्त किया है? ऑप्शन से है प्रिय कुमार आचार्य को, ऑप्शन बी किशन कुमार को, ऑप्शन सी पी संतोष को और ऑप्शन डी सौरभ वत्स को। तो प्रश्न संख्या आठ का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी सौरभ वत्स को। हाल ही में निसान मोटर इंडिया ने अपना उप प्रबंधक निदेशक नियुक्त किया है। प्रश्न संख्या नौ है कि हाल ही में लगातार दूसरे वर्ष सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरस्कार 2023 में किस पुरुष खिलाड़ी ने पुरस्कार जीता है? ऑप्शन ए लियोनेल मेसी ने, ऑप्शन बी रोनाल्डो ने, ऑप्शन सी नेमार ने और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या नौ का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए मेसी ने 2023 सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरस्कार जीता है। प्रश्न संख्या दस है कि हाल ही में सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरस्कार 2023 में किस महिला खिलाड़ी ने पुरस्कार जीता? ऑप्शन ए Aitana Bonmati, option B Linda Caicedo, option C Jennifer Hermoso और ऑप्शन डी नादिन एंगरर। तो प्रश्न संख्या दस का जो सही जवाब हो जाएगा सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरस्कार 2023 में जिस महिला खिलाड़ी ने जीत हासिल की है तो उनका नाम है एतेना बोनमती। प्रश्न संख्या इक्कीस है कि हाल ही में पचहत्तरवें एमी अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ ड्रामा सीरीज का खिताब किस फिल्म को दिया गया है? ऑप्शन ए the bear को, ऑप्शन बी एनिमल को, ऑप्शन सी अबाउट एलिमेंट्री को और ऑप्शन डी सक्सेशन को।
तो प्रश्न संख्या ग्यारह का सही जवाब हो जाएगा सक्सेशन को पचहत्तरवें एमी अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ ड्रामा सीरीज का खिताब मिला है। प्रश्न संख्या ग्यारह का सही सही जवाब होगा ऑप्शन डी सक्सेशन। प्रश्न संख्या बारह है कि हाल ही में ग्लोबल फायर पावर द्वारा जारी सूची के अनुसार सबसे ताकतवर सेना किस देश के पास है? ऑप्शन ए फ्रांस के पास, ऑप्शन बी डेनमार्क के पास, ऑप्शन सी पुर्तगाल के पास और ऑप्शन डी अमेरिका के पास। तो प्रश्न संख्या बारह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी अमेरिका के पास। ग्लोबल फायर पावर द्वारा जारी जो सूची है उसके अनुसार सबसे ताकतवर सेना है। प्रश्न संख्या तेरह है कि हाल ही में कहाँ के वैज्ञानिकों ने निपाह वायरस के टीके का पहला मानव परीक्षण किया है? ऑप्शन से ए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के, ऑप्शन बी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के, ऑप्शन सी सीरम इंस्टीट्यूट के और ऑप्शन डी भारत बायोटेक के। तो प्रश्न संख्या तेरह का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने निपाह वायरस के टीके का पहला मानव परीक्षण किया है। प्रश्न संख्या चौदह है कि हाल ही में भारतीय सेना ने कहाँ ऑपरेशन सर्वशक्ति लॉन्च किया है? ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर में, ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश में, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश में और ऑप्शन डी महाराष्ट्र में। प्रश्न संख्या चौदह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर में भारतीय सेना ने सर्वशक्ति लॉन्च किया है, मिशन सर्वशक्ति लॉन्च किया है। प्रश्न संख्या पंद्रह है कि हाल ही में किसने जीरो इलेक्ट्रॉनिक हाइड्रोजन कुकिंग का प्रदर्शन किया है? ऑप्शन से ए एनटीपीसी ने, ऑप्शन बी टाटा ने, ऑप्शन सी रिलायंस ने और ऑप्शन डी अडानी ने। तो प्रश्न संख्या पंद्रह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए एनटीपीसी ने हाल ही में जीरो इलेक्ट्रॉनिक हाइड्रोजन कुकिंग का प्रदर्शन किया है। प्रश्न संख्या सोलह है, पंद्रह जनवरी 2024 को भारतीय नौसेना अकादमी एझिमाला में कमांडेंट के रूप में किसने पद ग्रहण किया? ऑप्शन से A Priya Kumar Acharya, option B vice admiral Virginia McCarty, option C P Santosh और ऑप्शन डी सौरभ वत्स। तो प्रश्न संख्या सोलह का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, वाइस एडमिरल वर्जीनिया मैकार्टी ने भारतीय नौसेना अकादमी एझिमाला में कमांडेंट के रूप में पद ग्रहण किया है पंद्रह जनवरी 2024 को।
प्रश्न संख्या सत्रह है कि भारतीय नौसेना में डी जी एन ओ किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन है वाइस एडमिरल ए एन राम को, option B vice admiral Virginia McCarthy को, ऑप्शन सी पी संतोष को और ऑप्शन डी सौरभ वत्स को। तो प्रश्न संख्या सत्रह का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, वाइस एडमिरल ए एन राम को भारतीय नौसेना में डी जी एन ओ नियुक्त किया गया है। प्रश्न संख्या अठारह है के आई ओ सी एल के अगले सी एम डी कौन होंगे? ऑप्शन से A Ganti Venkat Kiran, option B vice admiral Virginia McCarthy, option C P Santosh और ऑप्शन डी सौरभ वत्स्य। तो प्रश्न संख्या अठारह का जो सही जवाब हो जाएगा के ओ आई सी एल के जो अगले सी एम डी होंगे वो गंटी वेंकट किरण होंगे। प्रश्न संख्या उन्नीस है भारत के सबसे पहले डार्क स्काई पार्क ने एशिया में कौन सा स्थान प्राप्त किया? ऑप्शन से ए पहला, ऑप्शन बी दूसरा, ऑप्शन सी तीसरा और ऑप्शन डी पांचवा। तो प्रश्न संख्या उन्नीस का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, पांचवा स्थान, उन्नीस का डी। प्रश्न संख्या उन्नीस का हो जाएगा डी। प्रश्न संख्या बीस है भारतीय राइडर इतिहास में प्रतिष्ठित डकार रैली में स्टेज पर उतरने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? ऑप्शन से Harit Nooh, option B Bharat Singh, option C Hiralal Roy और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या जो बीस है भारतीय राइडर इतिहास में प्रतिष्ठित डकार रैली में स्टेज पर उतरने वाले पहले भारतीय जो है वो हरित नूह है। प्रश्न संख्या बीस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हरित नूह। प्रश्न संख्या इक्कीस है भारतीय मौसम विभाग ने पंद्रह जनवरी को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? ऑप्शन से ए सौवां, ऑप्शन बी दो सौवां, ऑप्शन सी एक सौ पचासवां और ऑप्शन डी पचासवां। तो प्रश्न संख्या इक्कीस का जो सही जवाब हो जाएगा भारतीय मौसम विभाग ने पंद्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस को अपना एक सौ पचासवां स्थापना दिवस मनाया। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था 17 जनवरी 2024 के महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स और उसके आंसर पे, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हर तरह के कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो इस वीडियो को आप देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज़ चैनल DS Gyan Drishti को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो thank you for listening and watching.